Hey guys, welcome to my channel. अगर आपको अभी भी लगता है कि मेरी बिल्कुल भी पढ़ाई हुई नहीं है और 150 प्लस का स्कोर किया जा सकता है या नहीं, तो 10 दिन बचे हैं और हम इस वीडियो में यही देखेंगे कि 150 स्कोर कैसे लाया जा सकता है 10 दिनों में। तो बिना कोई देरी किए अभी वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल, इज़ इट पॉसिबल? तो ये क्वेश्चन अगर आपको आ रहा है तो आप बहुत गलत जगह पर हो। अगर आपको खुद के ऊपर भरोसा है तो बिल्कुल ये हो सकता है। अगर आपको आपकी मेहनत पर भरोसा है तो बिल्कुल ये हो सकता है। आपको अभी यही टाइम है कि आपको पढ़ना होगा। 10 दिन बचे, अगर आप 10 दिन भी नहीं पढ़ सकते तो आपने बहुत गलत EXAM चूज़ किया है। अगर आप 10 दिन भी अच्छे से पढ़ नहीं सकते हो तो फिर क्या ही पॉइंट है आपका इंजीनियरिंग करने का। And yes, it is possible to score 150 in 10 days. उसके लिए आपको एक प्रॉपर प्लान पता होना चाहिए, उसको एग्जीक्यूट भी कैसे करना है वो भी पता होना चाहिए। तो ये इस वीडियो में हम वही डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आता है STRATEGY पर। बहुत important है कि आपने जितनी भी बोर्ड्स की पढ़ाई की है वो फिर से आप रिवाइज़ करिए। कुछ ना कुछ तो पढ़ाई होगा अपने बोर्ड्स के लिए, वो तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। सेकेंड पॉइंट जो सबसे important है कि हम अगर हमारे सामने बहुत सारा खाना रखा हो तो हम सब ट्राई करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसमें जो आपको सबसे अच्छा लगता है वो आप एंड में छोड़ देते हो। तो यही होता है जब पढ़ते भी हैं हम कि जो न्यू topics है, अभी आपको लगता है कि बहुत सारे चीज़ें मैं कर सकता हूँ, दस ही दिन है, सब मैं कवर कर लेता हूँ, और जो आते हैं वो तो आते ही है, लेकिन ऐसा EXAM के दिन नहीं होता है। जो आता है आपको वो आपको परफेक्ट करना है। अभी अभी न्यू topics बिल्कुल भी नहीं लेने। जो न्यू topics है उसको हाथ भी मत लगाओ, जो आपको आता है सिर्फ वही करो। Third point, minimum ten ten chapters. मतलब क्या है इसका कि मिनिमम टेन chapters हर एक पी सी एम तीनों ग्रुप में आपको अच्छे से करने ही है। अच्छे मतलब कि उसमें कोई भी क्वेश्चन आ जाए आपको आना ही चाहिए। हर एक चैप्टर का एटलीस्ट एक क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, ये तो पक्की बात है, इसलिए उसे उस चैप्टर को इंक्लूड किया गया है। तो दस chapters हर एक इसमें से आने ही चाहिए आपको। अगर आप पी PHYSICS और chemistry के हम बात करें तो अगर सिर्फ एक ही क्वेश्चन, ऐसे मान लीजिए कि सिर्फ एक ही क्वेश्चन आ रहा है तो दस दस मार्क्स आ जाएंगे उसमें, बीस मार्क यहाँ पर हो गए, और MATHS के दस मार्क, दस क्वेश्चन, उसका मतलब है बीस मार्क, मतलब आपके फोर्टी मार्क्स आपके मिनिमम उतने तो फिक्स हो गए। तो फिर फोर्टी मार्क्स से अगर शुरू करोगे आप, उसके बाद अगर आपकी जितनी भी पढ़ाई हुई है वो तो अच्छे से हो ही जाएगी, लेकिन ये जो दस chapters है वो आपका स्कोर पूरा बूस्ट कर लेंगे और एक जो प्रॉपर बेस जिसे कहते हैं वो बना देंगे। तो दस चैप्टर तो आपको करनी है। फिर एक बहुत important पॉइंट जो हर एक कोई मिस कर देता है वो है text book reading. Text book को आपको अच्छे से करना ही पड़ेगा। आपके बोर्ड्स के टेक्स्ट बुक उठाइए, उसी के ऊपर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, एट्टी टू नाइन्टी परसेंट तो क्वेश्चन पूरे टेक्स्ट बुक से ही आते हैं। तो हर एक लाइन chemistry में तो हर एक लाइन आप अच्छे से पढ़िए, उसका आप एक प्रॉपर एनालिसिस कीजिए कि किसके ऊपर ज़्यादा क्वेश्चन आए, और फिर आप टेक्स्ट बुक रीडिंग तो बहुत अच्छे से कीजिए। PHYSICS का भी मैं कहूँगा कि टेक्स्ट बुक रीडिंग बहुत अच्छे से कीजिए। और MATHS के जो सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स होते हैं, सॉल्व एग्जाम्पल्स बहुत important है, सॉल्व एग्जाम्पल्स कीजिए। फिर last but not the least, notes, P Y Q concepts. अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं कि आपने नोट्स बनाए ही नहीं है, दो साल आपने कुछ किया ही नहीं है, तो आप पी वाई क्यू कॉन्सेप्ट्स जो है, जो रिपीट होते हैं कॉन्सेप्ट्स, वो अभी रिवाइज करिए। और जिन्होंने नोट्स बनाए वो सिर्फ नोट्स पे ध्यान दीजिए, अपने अपने नोट्स कोई भी लेवल के हो आप नोट्स सिर्फ पढ़िए। उससे क्या होगा कि आपकी जो मेमोरी है वो एक बार ऐसे रिफ्रेश हो जाएगी और जो भी कॉन्सेप्ट्स आपको थोड़े थोड़े आप भूलने लग गए थे वो पूरे अभी फिर से याद आ जाएगी। तो नोट्स और पी वाई क्यू कॉन्सेप्ट्स बहुत important है। फिर हम आते हैं अपने टाइम मैनेजमेंट के ऊपर। सबसे important अभी आपको STRATEGY एक अच्छी बनानी है, वही सबसे ज़्यादा important है। तो अभी आपको क्या करना है कि आपको पता है MATHS का पेपर हंड्रेड मार्क्स का होता है और PHYSICS केम का दोनों का मिला के हंड्रेड होता है। तो हमें टाइम भी वैसा ही डिवाइड करना है। अगर आप बारह घंटे की पढ़ाई कर रहे हो तो उसमें से छः घंटे MATHS को दो और तीन तीन घंटे PHYSICS केम को दो। लेकिन अगर अभी अभी के टाइम पे तो बारह घंटे की पढ़ाई तो बिल्कुल इनफ नहीं है, आपको मिनिमम पंद्रह घंटे का तो अच्छे से पढ़ाई करना पड़ेगा। तो पंद्रह घंटे में से MATHS के लिए हाफ ऑफ द टाइम दीजिए और PHYSICS और केम को मिला के हाफ टाइम दीजिए। उससे क्या होगा कि MATHS ही आपका स्कोर बढ़ाएगा, उसमें तो कोई डाउट है ही नहीं। आपको MATHS के सिवा तो आप स्कोर कर ही नहीं सकते। तो MATHS में अगर आपके सिक्सटी सेवेंटी मार्क्स भी आ गए और PHYSICS केम को मिला के सिक्सटी सेवेंटी मार्क्स आ गए, तभी भी आपका वन फोर्टी स्कोर जा सकता है। तो आप ये बिल्कुल दिमाग में रखिए कि MATHS तो करना ही है, उसको फिफ्टी परसेंट टाइम देना है। ये पाई चार्ट अच्छे से देखिए आप कि रेड वाला जो है वो MATHS का है और जो ब्लू है वो केम और PHYSICS का है। तो फिफ्टी परसेंट टाइम MATHS को देना है और जो twenty five twenty five percent बचे हैं वो PHYSICS और केम को देना है। और अगर आपको अभी लास्ट टाइम पे देखना है कि कौन से chapters important है तो मैंने सारी वीडियोस बना के रखी है। PHYSICS के लिए ये chapters हैं, आप सब देख सकते हैं। फिर केम के लिए ये chapters हैं, वो भी आपको दिखाई दे ही रहा होगा। और MATHS के लिए ये chapters हैं। तो इनके मैंने डिटेल वीडियो भी बनाए आपको देखने, तो वो देख सकते हैं आप। एंड में मैं यही कहूँगा कि ये दस दिन बहुत important है आपके लिए। वो अभी दिमाग में मत लाइए कि पीसीएम का पहले EXAM होगा या पीसीबी का पहले EXAM होगा, ऐसा दिमाग में रखिए कि आपका EXAM सबसे पहले होने वाला है। तो उस हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन शुरू करिए। अभी भी टाइम है, दस दिन बहुत होता है। दस दिन मतलब टू फोर्टी आवर्स होते हैं। टू फोर्टी आवर्स में से अगर आपने फोर्टी आवर्स का भी स्लीप लिया है तभी भी आपके टू हंड्रेड आवर्स बचते हैं। टू हंड्रेड आवर्स में आप कुछ भी कर सकते हो। अगर आपको नाइन्टी नाइन PERCENTILE लाना है तो बहुत सही ट्रैक पर आपको चलना पड़ेगा। और अगर मैंने जो बताया आपको वो किया तो बिल्कुल नाइन्टी नाइन परसेंट लाना कुछ बड़ी बात नहीं होगी। तो मेरे तरफ से तो बहुत सारी विशेज़ आपके लिए। अभी के लिए तो आप फिज़िकली और मेंटली भी बहुत स्ट्रांग रहिए, स्टे मोटिवेटेड, हर बार हारा हुआ चेहरा मत लेके उठिए, ऐसा भी लगना चाहिए खुद को कि हम जीत सकते हैं। या all the best, thank you.